Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं आपको है ना ये सिल्वर वाली जो ये है ना सिल्वर कलर से है ना, हम कोई भी तोरण बनाए किसी भी कलर के, लेकिन मैं आज आपको सिल्वर कलर से जो डोर के साइड में हम डिज़ाइन डालते हैं ना तोरण डोर के साइड में, ये देखिए ये मैं आज आपको है ना बनाना बताऊंगी और आपको बताऊंगी कि है ना ये सिल्वर कलर है ना काफ़ी अच्छा लगता है। मैं आपको दिखाऊंगी इसके। और ये पूरी मैं साइड में लगाने के लिए ना सिल्वर कलर से बनाऊंगी। तो जैसे कि आप जानते हैं ये मेरा सेकंड चैनल है और मेरा फर्स्ट चैनल है housewife क्रिएशन। और उसमें जाके आप है ना बहुत सारी ऊन से बनी हुई, मोती से बनी हुई या और भी बहुत अच्छी अच्छी अलग अलग तरह से बनी हुई तोरण देख सकते हैं। और उस पर और भी बहुत सारी वीडियोस हैं, आप वहाँ पे जाके ना देख सकते हैं। तो चलिए आज मैं ना इस चैनल पे ना ये ना रो जो हमारी डोर की साइड की तोरण होती है वो मैं डाल रही हूँ, जिससे ना ये अच्छे से है ना मतलब हाँ चल जाए, बन जाए और डोर के साइड में डालने के लिए बहुत अच्छी लगती हैं। मेरे काफ़ी कमेंट आए थे जिसमें मैं आपको बताऊँ, जैसे मैं आप जानते हैं कि मैं इस चैनल पे ना आपकी रिक्वेस्ट पूरी करती हूँ, तो ये रिक्वेस्ट वीडियो थी। तो आप अगर कुछ भी बनवाना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे है ना फॉलो करिए, तो वहाँ पे ना आप मुझे पिक भेज सकते हैं। मैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे दूँगी। तो चलिए ये पॉम पॉम और ये सब है ना मैं एक वीडियो में बता चुकी हूँ कि मैंने दस रुपये तोला ये ऐसे ली थी। और ये वाली जो हमारी सिल्वर वाली ये बेल है, ये मैंने ना दस रुपये का एक पीस पड़ा था। नहीं नहीं सॉरी, दस रुपये का एक नहीं, ये छोटे वाली थी तो ये दस रुपये में दो दी थी और जो बड़े वाली थी वो दस रुपये का एक पीस था। तो चलिए इस तरह से ना देखिए ये मैंने ना जो धागा, फिर आप पूछेंगे ये धागा ये मैंने शॉपकीपर से ही लिया था, उससे ही कहा था कि मुझे तोरण बनाने के लिए ना मजबूत धागा चाहिए, तो उसने ये दिया। तो ये पॉम पॉम मैं पहले है ना इसमें देखिए ऊपर की साइड में मैंने ना सुई से ये इसमें नॉट लगा ली और नॉट लगाने के बाद मैंने ये पॉम पॉम ली। एक मिनट में आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये पॉम पॉम लगाई, ये ग्रीन कलर की, और उसके बाद हम इसमें ना सिल्वर कलर के ही मोती लगाएंगे। देखिए सबसे पहले हम पॉम पॉम लगाएंगे, फिर हम ये मोती लेंगे ये वाले, और ये हम चार मोती इसमें डालेंगे। मैं अभी आपको है ना एक सिंपल बनाना बता रही हूँ, आपको आगे ना अलग-अलग तरह के और डिज़ाइनर भी ये सब बनाना बताऊंगी। फिर हम है ना इसमें रेड वाली पॉम पॉम डालेंगे। आप चाहें तो एक कलर से भी बना सकते हैं, आप चाहें तो कितने भी कलर से बना सकते हैं। मुझे थोड़ा मल्टी सी चाहिए थी ये, तो मैंने ये उसके लिए बनाई है।
इसी तरह से है ना देखिए, मैंने ये है ना चार येलो वाली पॉम पॉम डाली, फिर चार है ना मोती डाले और फिर मैंने ना इसी तरह से ये है ना पूरा बना दिया। आगे भी हम ऐसे ही चार मोती फिर पॉम पॉम इस तरह से बनाएँगे। और हाँ, ये ध्यान रखना कि ये एकदम टाइटली नहीं आपको मतलब धागे के अंदर करना है, हल्का हल्का सा ढीला होना चाहिए, क्योंकि है ना स्पेस मिलना चाहिए इसे एकदम प्रॉपर दिखने के लिए, लेकिन इतना भी ढीला ना हो कि बीच से धागा दिखना शुरू हो जाए। तो आप ये ध्यान रखना इसे डालते हुए कि इसमें धागा ना दिखे और ये है ना इतना टाइट भी ना हो कि ये एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए से नज़र आए। तो आप इस तरह से है ना ये पूरी की पूरी है ना बना लेना सेम जितनी लंबी आपको चाहिए। मेरे लिए ये ढाई फुट की काफ़ी थी, तो आप अपने डोर से है ना नाप लीजिए कि उसकी लंबाई कितनी है, उस हिसाब से है ना ये बना लेना। ये डोर के हाफ से थोड़ा नीचे ही अच्छी लगती है। और देखिए इसके कोने में मुझे सिल्वर कलर का है ना ये नहीं मिल पाया था, जो ये रिंग है ये लोहे का भी होता है और ये प्लास्टिक का भी होता है, तो ये मुझे सिल्वर कलर में नहीं मिल पाया उस दिन, तो मैंने इसमें ना गोल्डन लगा के आपको दिखा दिया। और देखिए ये ऐसे है ना सिंपल सी बड़ी अच्छी लगती है। अब हम मैं आपको बता देती हूँ कि सबके यहाँ ना इस तरह की नहीं मिलती है, जो ये है ना बेल है ना सिल्वर, इस तरह वाली मिलती है। जैसे ये गोल्डन है ना, उसमें ऊपर है ना वो नहीं होता है बांधने के लिए। तो हम क्या करेंगे कि देखिए इस तरह से ये हम गोल्डन वाला है ना एक मोती लेंगे, इसके अंदर डालेंगे और तब इसके अंदर से इस तरह से डालेंगे। तो ये क्या होगा कि मोती के वजह से ये रुका रहेगा और ये है ना खरा मतलब निकलेगा नहीं और है ना अच्छे से है ना ये एडजस्ट होगा। अब इसके बाद हम है ना सेम प्रोसीजर से पहले पॉम पॉम डालेंगे, फिर चार मोती डालेंगे। मैं ये गोल्डन कलर में ही बना रही हूँ ये वाली, इसमें इसलिए मैंने ना गोल्डन ही मोती यूज़ किए हैं। पॉम पॉम वही है जो मैंने ना ले ली थी इस तरह से। तो ये हम इसमें डालेंगे, फिर चार मोती डालेंगे। देखिए इस तरह से दो ये और एक मिनट ही गिर गया, ये चार मोती इसमें लगा लिए, फिर पॉम पॉम लगाएँगे, फिर चार मोती, फिर पॉम पॉम। तो आप ये है ना अपने आप देख लेना कि आप जिस भी तोरण के मैचिंग में है ना ये साइड में लगाएँ, उसी के मैचिंग में आप है ना ये पॉम पॉम लेना, तो उस तरह से कर लेना। और पॉम पॉम बनाना भी बहुत ईजी है, अगर आप ऊन से बनाना चाहते हैं तो आप है ना ऊन से भी बना सकते हैं, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूँगी। तो चलिए इसी तरह से है ना ये भी मैं पूरी करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने दरवाजे पे लगा के आपको दिखा रही हूँ। ये मेरी एक है ना गणेश जी वाली तोरण है जो मैंने अपने दूसरे चैनल housewife क्रिएशन पे डाला हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं ये।
तो ये इस तरह से इसके साइड में मैंने लगाई है। ये यहाँ पे ना थोड़ी लाइटिंग कम है तो है ना दिखाई नहीं दे रही है ठीक से, लेकिन ये इसके मैचिंग में थी क्योंकि इसमें भी तीन कलर वही हैं, रेड, ग्रीन और येलो, और जो हमारी ये साइड लटकन वाली है इसमें भी वही कलर है। वैसे ये इतनी प्यारी लग रही थी ना इसमें लगाने के बाद, बहुत ही सुंदर, लेकिन लाइटिंग की कमी की वजह से ना ये दिख नहीं रहा है उतना प्रॉपर। ये देखिए मैं थोड़ा सा आपको है ना लाइट करके दिखा रही हूँ, शायद आपको दिख जाए कि ये कैसा लग रहा है। ये देखिए मैं आपको है ना ये सिल्वर वाली मैंने लगाई है, अब पहले गोल्डन वाली लगाई थी और ये सिल्वर वाली इस तरह की लगेगी। तो चलिए अगर आपको ये पसंद आया हो तो आप लाइक ज़रूर कर देना और हाँ आप सब्सक्राइब भी कर लेना। इस वाले चैनल को भी आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है।